Welcome back to the engineeringlectures friends. आज हम लोग फिर यहाँ initial condition का ही क्वेश्चन सॉल्व करने जा रहे हैं। ये थोड़ा डिफरेंट टाइप का सर्किट दिख रहा है क्योंकि एक बार ये वन में जाके कनेक्ट होगा, एक बार टू में जाके कनेक्ट होगा। जीरो में डिफरेंट और जीरो जीरो प्लस में डिफरेंट और जीरो माइनस में डिफरेंट होगा ऑफकोर्स। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, तो सर्किट ड्रॉ करते हैं। At t is equals to zero plus और माइनस में यहाँ पे हम लोग रफ कर लेते हैं ताकि ताकि हम लोग को यहाँ पे जब हम लोग सर्किट ड्रॉ करें तो हम लोग को ईजी हो। तो सबसे पहले हम लोग प्लस में करते हैं। प्लस में क्या बोल रहा है, जीरो या जीरो प्लस, और t is equals to zero या जीरो प्लस में सेम होता है। तो ये जाके आपको कनेक्ट होगा टू में, और आपको at t is equals to zero minus में आपको कनेक्ट होगा ये वन में, वन में जाके कनेक्ट हो रहा है। तो यही है हम लोग का सर्किट जीरो में। अब यहाँ पे हम लोग ये रफ कर लिए तो हमारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। यहाँ जब करते जाएंगे तो, तो अब हम लोग सॉल्यूशन की ओर जाते हैं। उससे पहले आप जाके फटाफट, अगर अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जाके सब्सक्राइब कर दीजिए और दोस्तों में भी शेयर कर दीजिए। तो सर्किट हम लोग बना रहे हैं। Circuit at t is equals to zero minus condition में ही हमेशा स्टार्ट करना होता है सर्किट ड्रॉ करने के लिए। हम लोग को मालूम है हमेशा जीरो माइनस में ही initial condition में स्टार्ट कीजिएगा। तो माइनस में हम लोग का क्या था, वन में कनेक्टेड था, यहाँ पे टू हंड्रेड ट्वेंटी वोल्ट है, वन में कनेक्टेड है, यहाँ पे हंड्रेड रजिस्टर हो गया, हंड्रेड रेजिस्टेंस। और फिर अब इंडक्टर एनर्जाइज है या डी एनर्जाइज है ये हम लोग को चेक करना होगा और उस हिसाब से हम लोग को लिखना होगा। तो यहाँ पे सर्किट फॉर्म हो रहा है और क-, और आपको सोर्स भी आपको देखिएगा तो इंडक्टर तक पहुँच पा रहा है, कोई भी ऐसा ब्रेक नहीं हुआ है सर्किट में जो इंडक्टर तक आपको नहीं पहुँच सके सोर्स। तो यहाँ पे ये सर्किट क्या हो गया, एनर्जाइज सर्किट हो गया। यहाँ लिखना होगा circuit is been energised, exam में भी लिख दीजिएगा वरना आपको मार्क्स वगैरह, एक मार्क्स वगैरह या कुछ आपको कट होने का चांसेस होगा। सर्किट is been energised. और सर्किट एनर्जाइज में हम लोगों ने क्या पढ़ा हुआ था, इंडक्टर का केस में हम लोगों का एनर्जाइज सर्किट में शॉर्ट सर्किट होता है, शॉर्ट सर्किट होता है माइनस में, तो हम लोग यहाँ पे शॉर्ट सर्किट से ही रिप्रेजेंट करेंगे। शॉर्ट सर्किट माइनस का केस है, सो आई जीरो माइनस होगा, I L zero minus या आई जीरो माइनस। अभी सेम है क्योंकि एक ही लूप फॉर्म फॉर्म हो रहा है, दोनों का दोनों का एक ही चीज़ है, तो इसमें कंफ्यूज नहीं होइएगा। बाद में हम लोग करते जाएंगे और भी ज़्यादा भास्ट में, तो डिफरेंट डिफरेंट का भी केसेस आएगा। I L zero minus या I L I zero plus different हो जाता है, सर्टेन वो स्पेशल केसेस वगैरह आएगा, बाद में हम आपको वैसा क्वेश्चन भी डील कराने वाले हैं। लेकिन अभी के लिए हम लोग का एक ही लूप फॉर्म होगा, आई जीरो माइनस यानी कि यहाँ का I L zero minus और या नहीं तो आई जीरो आई जीरो और आई जीरो माइनस एक ही चीज़ है, तो इसमें कंफ्यूज नहीं होइएगा। अब हम लोग I L zero minus का फाइंड आउट करते हैं। हम लोग को इंडक्टर का केस में क्या होता है, I L zero minus find out करना होता है, तो कैपेसिटर का केस में वी सी जीरो माइनस हम लोग को फाइंड आउट करना पड़ता है। तो यहाँ पे हम लोग अप्लाइंग के वी एल करते हैं, K V L applying in circuit 20 volt is equals to 100। Current क्या है, आई जीरो माइनस का, यहाँ पे तो शॉर्ट सर्किट है, कुछ फ्लो ही नहीं हो रहा है, वोल्टेज वगैरह भी नहीं है। सो हम लोग का I zero minus is equals to twenty divide by hundred होगा, so zero point two, zero point two ampere आया हम लोग का I L zero minus का। यहाँ पे आपको ओपन रहता तो फिर आपको लूप नहीं फॉर्म होता, लेकिन यहाँ पे शॉर्ट सर्किट हो रहा है या और क्लोज भी है, तो यहाँ पे हम लोग का लूप कंप्लीट होता है और उसी हिसाब से हम लोग का यहाँ पे I L, I L zero minus कहिए या आई जीरो माइनस कहिए, एक ही बात है। तो I L zero minus हम लोग का जीरो पॉइंट टू एम्पियर निकला। अब हम लोग क्या करेंगे, circuit at zero plus condition में बनाएंगे। सीधे जीरो प्लस कंडीशन में आपको वोल्टेज तो जैसा था ट्वेंटी वोल्ट दिया है, सो ट्वेंटी वोल्ट ही होगा यहाँ पे। और प्लस में हम लोग का क्या था यहाँ पे, प्लस में हम लोग का टू पे जाके कनेक्ट हो रहा था। यहाँ सर्किट हम लोगों ने शुरू में ही रफ किया हुआ कि, किए हुए थे। चाहे तो आप ये ट्वेंटी वोल्ट वाला पोर्शन बना भी सकते हैं, वरना इसको हटा के, क्योंकि डायरेक्ट हम लोग का इधर का आएगा तो हम लोग डायरेक्ट ही बनाते हैं, ऐसा करते हैं, तो यूज़ में भी नहीं आएगा। यहाँ पर टू पे कनेक्ट है, ट्वेंटी रजिस्टर में गया, यहाँ से आया आपको ये सर्किट, यहाँ पे हंड्रेड है। चाहे तो आप ये वाला भी बना सकते थे, लेकिन आपको वो वहाँ पे आपको काम ही नहीं लगता उस साइड का पोर्शन में, तो इसीलिए हम लोगों ने जस्ट इतना पोर्शन लिया है। ये इस साइड का पोर्शन ही हम लोग का यूज़ का था, इसीलिए लिया है। ये साइड का पोर्शन वैसे भी काम नहीं लगता वहाँ से, क्योंकि यहाँ पे आपको सर्किट इस साइड फॉर्म हो रहा है करके एट जीरो प्लस में दिखाया गया है। अब हम लोगों को क्या करना है, यहाँ पे फिर से हम लोग को इंडक्टर का क्या होता है वो चेक करना है।
यहाँ पे हम लोग का इंडक्टर में एनर्जाइज था हम लोग का माइनस में, और प्लस में क्या होगा, करंट सोर्स से रिप्रेजेंट करने के लिए बोला गया है। एनर्जाइज था, माइनस में शॉर्ट सर्किट किए हुए थे हम लोग, यहाँ पे शॉर्ट सर्किट था। अब हम लोग को शॉर्ट सर्किट को एट जीरो प्लस में करंट सोर्स से रिप्रेजेंट करना है। तो हम लोग अब यहाँ पे इंडक्टर के जगह पे क्या करेंगे, करंट से रिप्रेजेंट करेंगे। जो करंट हम लोगों ने यहाँ पे क्या निकाला था, 0.2 एम्पियर करके निकाले हुए थे हम लोग। ये सर्किट क्या है, आई जीरो प्लस का, या I L zero plus कहा जाए। अब हम लोग क्या करेंगे, from continuity equation, continuity equation we can write I L zero minus is equals to I L zero plus which is equals to zero point two, zero point two ampere. ये हो गया हमारा। अब हम लोग को और क्वेश्चन में क्या बोला गया है, तो, अ, फर्स्ट डेरिवेटिव और सेकंड डेरिवेटिव, फर्स्ट डेरिवेटिव और फिर सेकंड डेरिवेटिव निकालने के लिए हम लोग इससे पहले वीडियो में क्या कहे थे, इसके लिए हम लोग को, अ, नॉर्मली नहीं निकलेगा एट जीरो प्लस या जीरो माइनस में। इसके लिए हम लोग at circuit, uh, T greater than zero का सर्किट हम लोग को बनाना होगा और वहाँ से हम लोग को फाइंड आउट करना होगा। तो हम लोग अब क्या करेंगे, ड्रॉ करेंगे circuit T greater than zero में। Circuit at T greater than zero, तो हम लोग का, अ, टी प्लस में जो ऐसा होता है सर्किट वैसा ही फॉर्म होता है, बस आपको, अ, स्विच वैसा ही कंडीशन में होता है। और यहाँ पे जब इंडक्टर के जगह पे जैसा क्वेश्चन में इंडक्टर दिया गया है वही हम लोग को लिखना पड़ता है, बस चेंज इतना ही होता है और सब सब आपको सेम ही होगा एट टी जीरो प्लस का कंडीशन में। बस यहाँ पे आपको जैसे कि जीरो पॉइंट टू एम्पियर लिखे हुए थे, इसके जगह पे हम लोग को सीधे इंडक्टर पुट करना होगा, इंडक्टर डालना होगा वन हेनरी करके, और सारा का सारा आपको at zero, uh, T equals to zero plus condition वाला ही आपको सर्किट होगा। हंड्रेड ओहम, यहाँ पे ट्वेंटी रेजिस्टेंस हो गया, ट्वेंटी ओहम, और यहाँ पे इंडक्टर हम लोग को पुट करना होगा वन हेनरी का। सारा का सारा सर्किट सेम है एट जीरो प्लस का ही कंडीशन, बट हम बस हम लोग का यहाँ पे जो T zero, uh, T greater than zero में इंडक्टर था तो सो इंडक्टर ही क्वेश्चन में था, तो इंडक्टर ही हम लोगों ने रिप्लेस कर दिया। ऐसे आपको टी ग्रेटर देन जीरो का सर्किट फॉर्म होता है। और टी ग्रेटर देन जीरो यहाँ टी, उम, आई जीरो माइनस था, आई जीरो प्लस था, यहाँ पे क्या होगा I T होगा। हाँ, यहाँ पे I T का सर्किट फॉर्म होगा, I T यहाँ पे फ्लो होगा। अब हम लोग क्या करेंगे, अप्लाई करेंगे K V L, applying K V L in loop तो यहाँ पे twenty into I T plus hundred into I T plus V L is equals to zero. यहाँ पे लिखते हैं twenty plus hundred one twenty I T plus V L T is equals to zero. V L के जगह पे आएगा one twenty I T plus V L के जगह पे आएगा L D I by D T, L D I T by D T is equals to zero. One twenty I T plus L के जगह पे है one into D I T by D T is equals to zero. अब क्या करना है, at T is equals to zero plus पे हम लोग को वैल्यू वगैरह पुट करना है। So one twenty I zero plus D I zero plus by D T is equals to zero. और आई ज़ीरो प्लस पे हम लोगों ने क्या फाइंड आउट किया है, which is equals to zero point two ampere. So one twenty into zero point two plus D I zero plus by D T is equals to zero. So हम लोग का फाइनल आंसर आएगा यहाँ पे D I zero plus by D T is equals to, ये उधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा और मल्टीप्लाई करके आपको यहाँ पे आएगा minus twenty four ampere per second. तो हमारा हुआ यहाँ D I by D T at आपको D I by D T at zero plus condition में twenty four ampere per second, minus twenty four ampere per second. और हम लोग को यहाँ पे ये फर्स्ट डेरिवेटिव निकला which is equals to I dash होता है, I dash zero plus में। क्वेश्चन में देखिएगा तो I, I dash zero plus में बोला गया है। अब डबल डेरिवेटिव भी हम लोग को फाइंड आउट करने के लिए बोला गया है। इसको इक्वेशन वन मानते हैं और इसी को हम लोग अब लोग, हम लोग डेरिवेटिव करेंगे तो हम लोग का डबल डेरिवेटिव यहाँ से निकलेगा। तो अब हम लोग क्या करते हैं, from equation one we can write one twenty I T plus D I T by D T is equals to zero है, and differentiate above with respect to t we get One twenty d I t by d t plus d square I t by d t d t square is equals to zero. अब क्या करना है, at t is equals to zero plus पे हम लोग का वैल्यू पुट करना है ऊपर वाले में। तो यहाँ पे होगा आपका one twenty d I zero plus by d t plus d square I zero plus by d t square is equals to zero. One twenty into हम लोगों ने यहाँ पे क्या निकाला था, माइनस ट्वेंटी फोर, सो यही वैल्यू पुट किए, d square I zero plus by d t square is equals to zero, d square I zero plus by d t square is equals to हम लोग का फाइनल आंसर आएगा two eight eight zero ampere per second square. ऐसे करके हम लोग फाइंड आउट कर सकते हैं फर्स्ट डेरिवेटिव डबल और सेकेंड डेरिवेटिव भी डबल डेरिवेटिव पूछा तो ऐसे करके बहुत इजी वे से हम लोग फाइंड आउट कर सकते हैं। तो कॉन्सेप्ट वगैरह क्लियर होना चाहिए और सब तो आपको बहुत ही ईजी है, आप कैसा भी क्वेश्चन आए आप कर सकते हैं इसको सॉल्व। तो हम लोग अब ई क्वेश्चन सॉल्व करने जा रहे हैं, जैसे ई वाला क्वेश्चन जिसमें कि आपको यहाँ पे सिम पहले जैसा ही सिमिलर है बट थोड़ा थोड़ा सा आपको डिफरेंट है क्योंकि आपको यहाँ पे वन रजिस्टर्ड यहाँ पे दिया है करंट फाइंड आउट करने, टू का टू से कितना होगा I L, यानी कि यहाँ से करंट कितना फ्लो होगा वी एल का, और भी टू रजिस्टर से वोल्टेज हो गया वी ए बी, तो वैसा वैसा ही है। और यहाँ पे D I L by D T which is equals to V L से हम लोग को निकालना पड़ेगा। तो हम लोग को बोला गया है फाइंड आउट करने के लिए at t is equals to zero में, t is equals to zero में आपको बी पे सर्किट जाता है तो, और t is equals to zero में बी पे आपको यहाँ पे सर्किट जा रहा है, और यानी कि t is equals to minus में ए पे आपको गया होगा, ए पे आपको गया होगा और ऐसे वाला सर्किट फॉर्म हुआ होगा बी पे, या t is equals to zero plus पे आपको बी पे जा रहा है। तो ये आपको पता होना चाहिए ऐसे करके। अब हम लोग इसका सॉल्यूशन की ओर जाते हैं। हम लोग को शुरू में at circuit at t is equals to zero minus में हम लोग बनाते हैं। जीरो प्लस में दिखा रहा है कि बी पे जा रहा है, सो माइनस में आपको ए में गया होगा और बी में प्लस में बी में जा रहा है तो माइनस में ए में गया होगा। सो प्लस माइनस टेन वोल्ट हुआ। यहाँ पे अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन ए में गया आपको वन रजिस्टर हुआ, और ये वाला चाहे तो आप पोर्शन यहाँ बना भी सकते हैं और नहीं बनाइएगा तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा क्योंकि इसका यूज़ नहीं होगा। ये सेकंड वाला प्लस वाले में आएगा, प्लस वाले में फिर हम लोग ये साइड का नहीं बनाएंगे। तो अब हम लोग को चेक करना है सर्किट एनर्जाइज है कि नहीं। सर्किट यहाँ पे आपको इंडक्टर है, इंडक्टर तक आपको करंट फ्लो हो रहा है, देखिएगा तो यहाँ से गया आपको वोल्टेज सोर्स है, यहाँ पे आपको फॉर्म्ड हो रहा है रेजिस्टेंस से होते हुए यहाँ तक आपको लूप कंप्लीट हो रहा है। यहाँ यहाँ पे आपको सोर्स से लेके कनेक्टेड है ये इंडक्टर, तो यानी कि यहाँ पे आपको इसको एनर्जी मिल रहा है यहाँ से वोल्टेज से, टोटली कंप्लीट हो रहा है। अगर ये क्लोज न क्लोज्ड न हो के ओपन होता तो यहाँ पे फ्लो नहीं हो पाता, यहाँ पे इंटरप्ट हो जाता और फिर ये केस में डी एनर्जाइज हो जाता। लेकिन यहाँ पे तो ये सर्किट फॉर्म हो रहा है, यहाँ से होते हुए यहाँ से होते हुए यहाँ तक गया हुआ है, यानी कि आपको यहाँ पे ये क्या होगा, एनर्जाइज सर्किट होगा। ये लिख दीजिएगा एनर्जाइज्ड सर्किट। और एनर्जाइज्ड सर्किट का केस में हम लोग का क्या हो जाता है, एट माइनस कंडीशन में शॉर्ट सर्किट हो जाता है। Short circuit I L zero minus लिखते हैं और यहाँ पे क्या हो गया I L zero minus. यहाँ पे भी I L zero minus या आई जीरो माइनस एक ही चीज़ है अभी तक, क्योंकि एक ही लूप फॉर्म हो रहा है, इसमें कंफ्यूज मत होइएगा। तो अब हम लोग का क्या करना है, इंडक्टर है तो इंडक्टर है कि इसमें I L zero minus हम लोग को सबसे शुरू में फाइंड आउट करना पड़ता है। अगर कैपेसिटर होता तो कैपेसिटर का केस में वी सी जीरो माइनस हम लोग फाइंड आउट करते, लेकिन यहाँ कैपेसिटर नहीं है, इंडक्टर है, तो I L zero minus हम लोग को फाइंड आउट करना है। हम लोग क्या करेंगे, अप्लाई करेंगे K V L, applying K V L in loop. So यहाँ पे टेन वोल्टेज हो गया, one into I L zero minus हो गया, और यहाँ पे आपको शॉर्ट सर्किट है, कुछ है ही नहीं, सो यहाँ पे तो आपको फॉर्म भी नहीं होगा, कुछ लिखाएगा भी नहीं। I L zero minus is equals to ten divided by one which is equals to ten ampere का करंट फ्लो हो रहा है। यहाँ पे लूप फॉर्म हो रहा है, शॉर्ट सर्किट है बट लेकिन लूप लूप फॉर्म हो रहा है और करंट यहाँ पे फ्लो होगा इस सर्किट में। शॉर्ट सर्किट है इसका मतलब ये नहीं कि यहाँ पे लूप फॉर्म नहीं होगा, ओपन रहता फिर लूप फॉर्म नहीं होता, शॉर्ट सर्किट में फ्लो होता है और टोटली क्लोज्ड है, देखिएगा तो कहीं से भी ओपन नहीं है, यहाँ पे भी ओपन नहीं है, यहाँ पे भी अगर ओपन रहता तो जीरो होता क्योंकि लूप फॉर्म नहीं होता, और के वी एल अगर लूप फॉर्म नहीं होगा तो के वी एल हम लोग अप्लाई नहीं कर सकते उस केस में, तो उसमें आप कंफ्यूज नहीं होइएगा। क्लोज्ड है, शॉर्ट सर्किट होता है फिर भी आपको करंट फ्लो होता ही है। तो यहाँ पे आपको I L is equals to minus का केस में टेन एम्पियर हम लोग का निकल गया है। अब क्या करेंगे हम लोग, प्लस का में आपको सर्किट बनाएंगे।
अब हम लोगों ने क्या किया, at zero, at T plus का कंडीशन में सर्किट बनाया है, जिसमें कि हम लोग को यहाँ पे बोल रहा है कि एट बी में गया हुआ है, जीरो जीरो प्लस में बी में हम लोग को यहाँ पे स्विच गया हुआ है। तो हम लोग को यहाँ पे हम लोग शुरू में ही चेक कर लिए थे, कंफर्म कर लिए थे, तो ये वाला पोर्शन हुआ। और आपको सर्किट एनर्जाइज्ड है चूँकि, तो एनर्जाइज का कंडीशन में हम लोगों ने एनर्जाइज्ड में माइनस में शॉर्ट सर्किट था, तो हम लोग का एनर्जाइज्ड का कंडीशन में आपको प्लस में करंट से रिप्रेजेंट होता है। तो हम लोग यहाँ इंडक्टर का केस में क्या देंगे, करंट यहाँ पे लिखेंगे, जो कि हम लोग का टेन एम्पेयर भी निकला हुआ था। यहाँ पे I L zero zero plus हुआ, आई जीरो प्लस का हम लोग का फाइंड आउट कर रहे हैं। I L या I L एक I L या आई जीरो प्लस एक ही बात होता है, क्योंकि एक ही लूप यहाँ फॉर्म हो रहा है, तो इसमें कंफ्यूज मत होइएगा। जीरो एम्पियर, टेन एम्पियर हो गया यहाँ पे। और हम लोग क्या करेंगे, from continuity equation, continuity equation we can write IL0 minus is equals to IL0 plus which is equals to 10 ampere. 10 ampere हो गया, हम लोग ऐसे करके यहाँ पे लिख सकते हैं। तो अब हम लोग का यहाँ पे आई I L निकाल चुके हैं। अब हम लोग को बोला हुआ है रेजिस्टेंस निकाल, यहाँ करंट निकालने के लिए वन, वन रेजिस्टेंस से कितना करंट फ्लो होता है, तो वो हम लोग करेंगे। अब चूँकि हम लोग का एक ही करंट ये लूप में फॉर्म हो रहा है, I L कहिए, I L zero plus कहिए, I L zero plus या आई जीरो प्लस या आप कुछ भी कहिए, बस एक ही करंट फ्लो हो रहा है। तो यानी कि यहाँ वन रेजिस्टेंस, वन ओहम से या टू ओहम से भी आपको यही करंट फ्लो होगा। सो एक ही करंट है तो हम लोग का टेन एम्पियर ही होगा यहाँ पे। तो इसमें एक ही, एक ही लूप होगा फॉर्म, तो एक ही यहाँ से भी, यहाँ से भी सब जगह से टेन एम्पियर का ही करंट फ्लो हो रहा है। तो वन रेजिस्ट, वन, वन ओहम और टू ओहम से ही टेन एम्पियर ही करंट फ्लो हो रहा है। हम लोग ये आराम से लिख सकते हैं, इसमें कंफ्यूज मत होइएगा। और हम लोग को अब क्या बोला हुआ है यहाँ पे, तो वोल्टेज निकालने के लिए इसी का पहले ये भी हम लोग कर लेते हैं, क्योंकि हम लोग का इसका करंट निकल चुका है इसीलिए। तो यहाँ पे one into ten, so ten volt flow हो रहा है, two into ten, so twenty volt आपको फ्लो हुआ। अब हम लोगों ने ये निकाल लिया, ये निकाल लिया, ये भी हम लोगों ने फाइंड आउट कर लिया। अब हम लोगों को क्या बोला हुआ है निकालने के लिए, और I L भी हम लोगों ने फाइंड आउट कर चुके हैं, यहीं पे हम लोग I L यहाँ पे फाइंड आउट कर चुके हैं। अब हम लोग को भी ए बी निकालना है और भी एल भी निकालना है। वी एल निकल जाएगा तो D I L by D T भी हम लोग वहीं से निकाल लेंगे। तो हम लोग भी भी ए बी निकालते हैं शुरू में।
So V A B V A B यानी कि पहले ए वाले में आपको एक बार स्विच कनेक्ट होता है मतलब सर्किट फॉर्म करता है, फिर बी वाले में जाता है। तो V A minus V B करके कर सकते हैं। वी ए में होगा आपको टेन और फिर वी बी में आएगा तो यहाँ पे होगा आपको plus two into two resistance है और करंट फ्लो हो रहा है टेन का तो ये करते हुए हम लोग का थर्टी वोल्ट आएगा। ए में गया ए में गया तो यहाँ पे टेन वोल्टेज हुआ और बी में आएगा तो कितना वोल्टेज होगा, यही बोल रहा है हम लोग को निकालने के लिए निकालने के लिए। तो V A minus V B हो गया, उस हिसाब से यहाँ पे ऐसे करके लिखते हैं। वोल्टेज ए पॉइंट का वोल्टेज टेन हो गया और फिर यहाँ पे अब यहाँ पे निकालना पड़ा तो आपको टू रेजिस्टेंस हो गया। करंट का फ्लो हम लोग ये डायरेक्शन में यहाँ पे हम लोग सब जगह क्लॉकवाइज ही एज्यूम किए हैं, लेकिन ये वाला आपको होगा तो इस साइड माइनस में जाएगा, so minus ten is equals thirty volt आएगा यहाँ से आपको। अब हम लोग का वी एल फाइंड आउट करना है। V L is equals to V L के लिए हम लोग को जैसे कि यहाँ पे टी ग्रेटर देन ज़ीरो का भी एक सर्किट बना सकते हैं, वरना अगर यहीं पे एज्यूम करिएगा तो वी एल यानी कि वी एल यहाँ का वोल्टेज हो रहा है, तो ये वाले में आपको अगर लूप आप फॉर्म कीजिएगा तो आएगा आपका two into ten plus one into ten और minus V L is equals to zero, two into ten, ten ampere का करंट फ्लो हो रहा है और वन इंटू टेन क्योंकि यहाँ पे वन एम टेन एम्पेयर का करंट फ्लो हो रहा है और यहाँ पे आपको होता है प्लस माइनस, माइनस में एंडिंग है, प्लस और माइनस ऐसे करके हो रहा है तो सो वी एल अगर यहाँ पे, यहाँ पे टी ग्रेटर देन ज़ीरो में अगर आप सर्किट बनाइएगा तो और भी ज़्यादा क्लियरली आपको पता चल जाएगा, लेकिन प्लस में भी चाहे तो ऐसे करके कर सकते हैं और वी एल प्लस माइनस में, सो यहाँ पे माइनस वी एल इसलिए आया क्योंकि माइनस में एंडिंग है, तो इसी हिसाब से हम लोग यहाँ पे लिखे हैं माइनस वी एल करते हुए, और यहाँ पे हम लोग का V L is equals to आएगा थर्टी वोल्ट, वी एल निकल गया। अब हम लोग को क्या बोला है, D I L by D T, हम लोग को मालूम है V L is equals to D I L by D T होता है फॉर्मूला, तो वी एल के जगह पे thirty which is equals to L के जगह पे टू हो गया, D I L by D T, so D I L By D T is equals to divide होके फिफ्टीन आएगा यहाँ पे हम लोग का। तो ये हो गया हमारा फिफ्टीन एम्पेयर पर सेकेंड करके हम लोग का ये फाइनल आंसर हो गया। ऐसे करके हम लोग फाइंड आउट कर सकते हैं। तो ऐसा ही है, आपको कॉन्सेप्ट वगैरह क्लियर होना चाहिए। ऐसा ही ऐसा ही क्वेश्चन सब जनरली तब आपको electric circuittheory में पूछता रहता है। कॉन्सेप्ट वगैरह क्लियर हुआ तो आप इजीली कर सकते हैं। और आगे भी कॉन्सेप्ट वगैरह और ज़्यादा क्लियर होने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि ऐसे ही हम वीडियोज़ वगैरह लेके आने वाले हैं। Thank you for watching my video.